Hey guys, welcome to my channel Ambe kitchen. कैसे हो आप सब? आए हो बहुत ही अच्छे से होंगे। गणेश चतुर्थी की आप सभी को ढेर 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 सारी शुभकामनाएँ। गणपति बप्पा आपके घर में विराजमान हो, यही मेरी तरफ से आप सभी के लिए शुभकामनाएँ हैं। तो अभी मैं गणपति बप्पा के लिए बनाई हूँ तीन तरह की मोदक, वो भी विदाउट कुकिंग, और वो बहुत ही झटपट आसानी से कुछ ही चीज़ों में आप बना सकते हैं बिना गैस जलाए। तो चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है भुना हुआ चना। अगर आपके पास इसमें छिलके लगे हों तो उसे अच्छे से साफ़ कर लें। मेरे में भी थे इसमें, तो मैं इसे अच्छे से साफ़ कर ली हूँ। साफ़ करने के बाद उसे एक कप ले ली हूँ मैं भुना चना। उसी मिक्सी जार में डालकर उसे फाइन पाउडर बना लें। आप दरदरा भी थोड़ा सा रख सकते हैं, पर fine powder is the best. फिर उसे एक बड़ी वाली बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और फिर मैं ले लेती हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसे काजू, और मैंने बादाम ले लिए हैं पंद्रह से बीस, और दोनों चीज़ों को मैं मिक्सी जार में डाल करके इसका भी पाउडर बना लूँगी। थोड़ा सा इसे दरदरा रहने दें जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आए आएगा। फिर चलिए अब इसमें मैं डाल देती हूँ गुड़। गुड़ आप पाउडर शुगर भी डाल सकते हैं, पर गुड़ बहुत ही अच्छा होता है, हेल्दी भी होता है और ये टेस्टी भी बहुत ज़्यादा अच्छा से बनेगा। तो इसमें मैं तीन गुड़ का वो जो आप देख रहे हैं वो जो टिक्की होता है वो मैंने तीन ले ली हूँ और इसे घिस के डालूँगी। आप इसे मिक्सी जार में भी चला सकते हैं, पर घिस के डालने से नहीं ये क्या होता है, मेल्ट अच्छे से हो जाता है, मतलब मिक्स अच्छे से हो जाएगी। तो मैंने इसे चारों तीनों को घिस दिया है और घिसने के बाद इसे मैं डाल देती हूँ। मैं दो बड़े इलायची होता है ना, उसको कूट करके, छोटी वाली जो इलायची होती है उसे कूट करके डाल दी हूँ। और डालने के बाद उसमें सारी चीज़ों को मैं अच्छे से हाथ में एक बार मिक्स कर लूँगी, जिससे गुड़ में अगर कोई भी गुठलियाँ अगर उसमें है तो उसे हाथ से मसल करके उसे अच्छे से मिक्स कर दें, नहीं तो मोदक बनाने में आपको थोड़ी सी परेशानी आ सकती है। फिर मैं उसमें डाल दूँगी दो चम्मच घी, जिससे इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। बिल्कुल लगेगा कि हाँ मिठाई जो आप कैसे बनाई है किसी को पता नहीं चलेगा, इसलिए इसे मैं घी डाल देती हूँ। घी डालने के बाद फिर से इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर दूँगी। तो चलिए इसे हम मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, share and subscribe please करें। देखिए इसमें थोड़ी सी गुड़ रह गई है जिसे मैंने हाथ से मिक्स कर दिया मसल करके। अब इसमें डाल दूंगी मैं दूध और मलाई जो होती है ना फ्रेश घर की जो दूध और मलाई, उसे मैंने दो दो चम्मच करके दो बार डाल दी हूँ और इसे ज़्यादा एक बार ही नहीं डालें, आप थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करें। और इसमें दूध डालने के बाद मैं उसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। आप मेरी आवाज़ पे नहीं जाए, मेरी आवाज़ थोड़ी सी बैठी हुई है, ठीक ही नहीं हो रही है, तो इसलिए मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम भी हो रही है। मैंने हाथ से उसे अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। मिक्स करने के बाद देख रहे हैं बिल्कुल आटे की तरह जोर लगा के ना, बस हल्के हल्के हाथों से इसे मिक्स कर दे जिससे एक डो फॉर्म में आ जाए। तो ये देखिए बिल्कुल डो फॉर्म में आ गया। मैं इसे हाथ सर से जितनी बड़ी मोदक आपको बनानी है उतनी बड़ी लोई इसकी बना ले, एक बॉल्स बना ले। मैंने इसे बॉल्स बना ली हूँ और हाथ पर इसे ले लें। इसमें थोड़ा सा मैंने घी ऐड करी हूँ, इससे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर ज़रूरत पड़ी तो हाथ पर थोड़ा सा घी लगा करके इसे बॉल्स को ले लें। और बॉल्स को लेने के बाद एक हल्के पीछे की तरफ से हल्के उठाते हुए आगे की तरफ से हल्के सर्कल में घुमाते रहें, जिससे ना मोदक की शेप में आ जाएगी। अगर आपके पास मोदक मेकर है तो आप उसमें डाल के बना सकते हैं, पर मेरे पास नहीं है, मैं आपको किसी के पास नहीं होते हैं तो मैं उस तरह से आपको बनाना दिखा रही हूँ। बिल्कुल उस तरह से बना लें। और जैसे मोदक स्टैंड में उसमें थोड़ी सी डिजाइन बनी होती है, आप एक इसमें किसी भी वो ले लें, चाकू या कोई भी वो स्पून ले लें और स्पून के पीछे वाले हिस्से से इसे कट कर दें हल्के हल्के हाथों से, जिसमें एक अच्छे से इसमें एक निशान पड़ जाएगी। फिर मैं क्या की हूँ, वो एक ड्राई फ्रूट्स ले ली, जो आमंड्स होता है ना, उसका हाफ कट कर ली हूँ और हाफ कट करने के बाद इसे बीच में पेस्ट कर दें। और पहले भी उसे पेस्ट कर सकते हैं आप, कट बनाने से पहले भी इसे पेस्ट कर सकते हैं। इसे हल्के हाथों से पेस्ट कर दें और ये देखिए इसमें डिज़ाइन भी बन गई है। आप चाहे तो मोदक मेकर में बना सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको बता दी हूँ इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा सा झटपट हमारा ये मोदक रेडी हो गया है। चलिए इसे मैं पूरा बना लेती हूँ। ये पूरे बन के रेडी हो गया है। क्या आप इसे बता सकते हैं कि ये बिना कुकिंग किए बना गया है और बहुत ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब बनता है। घर में ये हेल्दी भी है, इसमें चना है और ये गुड़ है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। तो चलिए अब हम चलते हैं सेकंड मोदक की तरफ, जिसे मैं बना रही हूँ कोकोनट पाउडर से, जिसे मैं ये सौ ग्राम कोकोनट पाउडर है, उसमें थोड़ा सा मैंने कमी दी थी, थोड़ा सा मैं निकाल ली थी तो वो है। और उसमें डाल देती हूँ मैं थोड़ी सी इलायची पाउडर और उसमें डाल देती हूँ मैं कंडेंस मिल्क होता है ना, वो डाल देती हूँ तीन बड़े चम्मच। तीन बड़े चम्मच डालने के बाद इसमें आप थोड़ा थोड़ा करके भी ऐड करें, जितना आपको ज़रूरत हो, ज़्यादा ना ऐड करें। फिर इसे तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आपको स्पून से नहीं हो रहा है तो आप इसे हाथ से भी, बस इसे दबाना नहीं है, नहीं तो इसमें बहुत ज़्यादा घी ना इसे बाहर निकल जाएगी, फिर अच्छा नहीं लगेगा आपको। बस हल्के हल्के हाथों से मैं सारी मिठाई का आपको ये बताई हूँ कि एकदम बिल्कुल जैसे आप आटा की डो लगाते हो बिल्कुल उस तरह नहीं लगाना है, हल्के हल्के हाथों से बस मिक्स करना है। और मिक्स करने के नहीं तो आप जब खाओगे तो लगेगा कि जैसे आप एक आटा की बाइट ले रही हो, बिल्कुल ऐसा लगेगा। इसलिए हल्के हल्के हाथों से इसे बस मिक्स करना है, जिससे एक डो की तरह बन जाए, जिससे आप बनाने में आपको आसानी बिल्कुल उसी तरह से। ये देखिए मिल्क मिक्स हो गया। मैंने कैसे इसमें बिल्कुल हाथ की जो तलवा होता है ना वो बिल्कुल नहीं लगाई हूँ, बस फिंगर से इसे मिक्स कर दी हूँ। और मिक्स करने के बाद इसे बॉल्स बना ले, जितने आपको मोदक बनाने हैं बिल्कुल उस शेप में बना ले, उतनी साइज़ के ले ले। और उसके हाथ पर डाल करके हथेली में थोड़े से आकार में बनाते हुए, जैसे मोदक बनाते हैं ना, या को हम वो बनाते हैं ना, वो जो छठ पूजा में बनाते हैं ठेकुआ, बिल्कुल उस तरह से उसकी वो बना देते हैं। और किसी भी फ्लैट जगह पर उसे एक नीचे से दबा देते थोड़ा, जो नीचे वो खड़े होने लायक हो जाए। और फिर उसे आप चाहे तो सीधा भी रख सकते हैं, नहीं तो एक चाकू से या स्पून से उस पर एक डिज़ाइन बना दें। और मैंने थोड़ी सी केसर गर्म दूध में डाल करके इसे थोड़ा सा रख दी थी, जिसके उसमें केसर और थोड़ा दूध का रंग पीला पीला हो जाता है और वो केसर उसमें से दो उठा लें धागे उसमें से और उसके ऊपर से डाल दें मोदक के ऊपर में, जिसमें उससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा और बहुत सुंदर लगने लगेगा देखने में। देखिए उसे केसर डाल देते हैं तो बहुत सुंदर लगेगा। आपको अभी येलो नहीं दिख रहा होगा, लेकिन ये वाइट और उसके ऊपर से येलो बहुत अच्छा लगता है। देखिए तो हमारा दूसरा मोदक भी रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम तीसरी रेसिपी की तरफ चलते हैं, जो बनाने जा रहे हैं मैं chocolate Modak, जिसके लिए मैंने ले लिया milk powder half cup. And milk powder तो मीठा ही होता है, इसलिए मैंने चीनी ले ली, चीनी का पाउडर जो हाफ कप से थोड़ा कम ही ली हूँ। और उसमें डाल देती हूँ इलायची का पाउडर, दो से तीन इलायची ले लें, उसे कूट करके अच्छे से डाल दें, या पाउडर है तो पाउडर भी आप ले सकते हैं। उसके बाद मैं उसमें थोड़ा सा मैं दूध, थोड़ा एक दो चम्मच करके दूध डाल दी हूँ, जो मैं कैमरा ऑन करना भूल गई और मैं मिस कर दी। बस एक दो चम्मच करके ही डालें, ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। और उसको हल्के हल्के हाथों से मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद आप क्या करें, उसे लोई काट लें, जितना आपको बनाना है मोदक, मैं पहले बता चुकी हूँ, बिल्कुल उस तरह से लोई काट लें। फिर हाथ को अच्छे से वॉश कर लें और वॉश करने के बाद हाथ को पोंछ लें और ड्राई कर लें और हाथ पर थोड़ा सा घी लगा लें। घी लगाने से ये ना झट से क्विक से बन जाएगी, अगर हाथ में चिपचिपा सा नहीं लगेगा। थोड़ा सा हथेली पे घी लगा लें और घी लगाने के बाद बिल्कुल मोदक की शेप देकर, या मोदक अगर मेकर है तो उसमें भी थोड़ा सा घी लगा करके आप इसे शेप बना लें। अभी ये थोड़ा आपको गीला दिख रहा होगा, थोड़ी देर बाद ड्राई हो जाती है ऑलरेडी ये। और उसके बाद मैं हाफ काजू का कतली दे रही हूँ, जैसे महादेव के ऊपर में हाफ चाँद होता है बिल्कुल उस तरह से, नहीं तो गणेश की जो जैसे सुर होती है ना, बिल्कुल उस तरह से बना लें, बिल्कुल वैसे ही लगेगा देखने में। बिल्कुल हाफ काजू जो होती है ना आधी चाँद की तरह, वो बिल्कुल डाल दे उस पर। तो देखिए हमारा chocolate Modak भी रेडी हो गया है। मेरी सारी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना और लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलना।